गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं मुकेश सर क्लास टेंथ के लिए आज मॉडल सेट हिंदी का कराने जा रहे हैं। ये MCQ क्वेश्चन होगा, आप लोग इससे पैटर्न को समझेंगे, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और खुद से आंसर को टिक आउट करेंगे। स्टार्ट करते हैं। अपठित बोध, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें। आशा से भरकर जीवन को देखो तो निराशा और नकारात्मक दिखाई देने वाला जीवन का मार्ग साफ और गतिशील दिखाई देना आरंभ हो जाएगा। इसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, इसका उत्तर है तुम्हें केवल अनंत धैर्य, विश्वास और आशा से अपनी मंजिल की ओर देखना होगा। तुम्हें यह भी ध्यान रखना होगा कि जो आज नहीं हुआ है वह कल होगा, कल नहीं तो परसों अवश्य होगा। तुम्हारे प्रयत्न निष्फल नहीं जाएँगे। प्रतीक्षा और आशा आशा जीवन पथ के दो ऊँचे प्रकाश स्तंभ है। चीज़ों को, परिस्थितियों को, अपने आसपास के व्यक्तियों को उनके अंधेरे हिस्सों की ओर मत देखो, वहाँ से मत देखो जहाँ से चीज़ें और स्थितियाँ कष्टपूर्ण और प्रतिकूल प्रतीत होती है। हर किसी के उज्जवल और प्रकाशमान पक्ष को खोजो। घने कांटों के बीच खिले छोटे से फूल को प्रेम के साथ देखने से कांटे दिखाई ही नहीं देंगे। विश्वास और आस्था को स्वयं में भर लो और उसे समाज के हर वर्ग में बांटो। इसमें किसी प्रकार की कंजूसी मत करो। जिन्हें आशा, विश्वास, सहायता और सहयोग और सांत्वना की आवश्यकता है उन्हें बिना किसी स्वार्थ और द्वेष की भावना से ही इन्हें बांट दो। अब तुम देखोगे कि समाज के बीच आशा और विश्वास में वृद्धि हो रही है। नकारात्मक और निराशाजनक जीवन को स्पष्ट और गतिशील मार्ग बदलने में की कुंजी क्या है? बुद्धिमत्ता और ज्ञान, धैर्य, विश्वास और आशा, उम्मीद और संघर्ष, धन और शक्ति। धैर्य, विश्वास और आशा, ऑप्शन बी। धैर्य और विश्वास की महत्ता के बारे में क्या सुझाव दिया गया? ये जीवन में अनावश्यक है, ये सफलता के लिए हानिकारक है, ये अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है, ये केवल निश्चित परिस्थितियों में ही महत्वपूर्ण है। चीज़ों ये अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आवश्यक है।
चीज़ों, परिस्थितियों और आपके चारों ओर के लोग कैसे को कैसे देखना चाहिए? संदेह और सहन से, घृणा और नकारात्मक पहलू से, क्रोध और भ्रम से, उज्जवल और सकारात्मक पहलू से। थ्री का डी। किस उपमा का उपयोग चुनौतीपूर्ण स्थितियों में सकारात्मक देखने की महत्ता को जताने के लिए किया गया? कठिनाइयों को अदृश्य करना, कांटों के बीच फूलों को पालना, अंधकार को एक दोस्त के रूप में ग्रहण करना, रेगिस्तान में मिरज के पीछे भागना। कांटों के बीच फूलों का पलना। प्रस्तुत गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक का चुनाव करें। आशा और विश्वास के महत्व का संदर्भ, जीवन के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए धैर्य, समाज में अच्छाई का प्रमुख स्रोत, सकारात्मकता का मार्ग आशा और विश्वास। सकारात्मकता का मार्ग आशा और विश्वास। फाइव का डी। प्रस्तुत पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के लिए सही उत्तर का चयन करें। प्रत्येक का मार्क्स एक। वैराग्य छोड़ बाहों की विभा संभालो, चट्टानों की छाती से दूध निकालो, है रुकी जहाँ भी धारा शिलाएँ तोड़ो, पीयूष चंद्रमा का पकड़ निचोड़ो, चढ़ तुंग शैल शिखरों पर सोम पियो रे, योगियों नहीं विजयी के सदृश जियो रे। कवि भारतीय युवकों को ऐसा जीवन जीने को कहता है जो कायरों जैसा हो, योगियों जैसा नहीं, पराक्रमी वीरों जैसा हो, केवल बात करने वाले बुद्धिमती जो व्यर्थ में समय नष्ट करता हो। योगियों जैसा नहीं, पराक्रमी वीरों जैसा हो। सिक्स का बी। पाठ्यांश में किसमें सोम कहा गया है? चट्टान, धारा, वैराग या योगी? धारा। योगियों नहीं विजयियों के सदृश, विजयी के सदृश जियो रे का क्या संदेश? योगियों का प्रशंसा देने की सलाह, समृद्धि और सफलता के लिए प्रेरित करने वाला संदेश, योगियों के साथ मिलकर जीने की सलाह, योगियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने की सलाह, समृद्धि और सफलता के लिए प्रेरित करने वाला संदेश। एट का बी। इस पद्यांश में कैसे जीवन को सराहा गया है? योगी, वैरागी, विजयी या कायर? विजयी।
इस कविता का मूल स्वर क्या है? प्राकृतिक प्रेम, आहा, आवाहन या भक्ति? आवाहन, पुकार। निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन करें। इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया? अकर्मक। सोहन गाना गाती है, सोनम गाना गाती है, अमन किताब पढ़ रहा है, मोहन सो रहा है, लता चाय पी रही है। इसमें क्वेश्चन पूछेंगे। सोहन सोनम क्या कर रही है? गाना गा रही है। अमन क्या पढ़ रहा है? किताब पढ़ रहा है। मोहन क्या सो रहा है? तो यहाँ आपको नहीं मिल रहा है। लता क्या पी रही है? चाय पी रही है। तो मोहन क्या सो रहा है? यहाँ पे अकर्मक क्रिया है। जहाँ पे आपको उत्तर मिल जाएगा वहाँ पे सकर्मक क्रिया है। मोहन सो रहा है। बच्चा रोता है, बच्चा क्या रोता है? नहीं। लड़का हंसता है, लड़का क्या हंसता है? रीता खाना खाती है, रीता क्या खाती है? खाना खाती है। पक्षी उड़ रहे हैं तो रीता क्या खाती है? खाना खाती है। जिसमें क्वेश्चन पूछने पे आपको उत्तर मिल जाए वो सकर्मक क्रिया, और जिसमें उत्तर ना मिले वो अकर्मक क्रिया। जलद का एनाकर, एना अनेकार्थी कौन होगा? कमल, मोती, मछली या बादल? बादल। दो पदों शब्दों के मेल से बना तीसरा पद क्या कहला? संधि, समास, उपसर्ग या प्रत्यय? समास। यथासंभव कौन सा समास है? अव्ययीभाव, कर्मधारय या तत्पुरुष, बहुव्रीहि। अव्ययीभाव। नीला है जो कमल, नील कमल किस समास का विग्रह है? तत्पुरुष, कर्मधारय, अव्ययीभाव, बहुव्रीहि। कर्मधारय। जब वर्षा होती है तब मोर नाचने लगते हैं। रचना के आधार पर वाक्य का भेद बताएँ। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, उपवाक्य। जहाँ जोड़ मिल रहा है। जब वर्षा होती है एक वाक्य, दूसरा तब मोर नाचने लगते हैं, तो ये हो गया मिश्र वाक्य। जिस वाक्य में कर्म को प्रधानता दी जाती है कौन सा वाच्य है? कर्मवाच्य। कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या इनमें से कोई नहीं। आपका हो जाएगा कर्मवाच्य।
बालक चाँद देख रहा है। बालक की ओर देख रहा है, क्या देख रहा है, क्यों देख रहा है, कैसे देख रहा है? बालक चाँद की ओर देख रहा है। उन्नीस का ए। निम्न में से कौन सा शब्द समूहवाचक बोधक अव्यय शब्द है? धीरे धीरे, अरे, अथवा, वाह। अथवा। पाठ्य पुस्तक प्रस्तुत गद्यांश को ध्यान पर ध्यानपूर्वक पढ़ें और प्रश्नों के उत्तर दें। उद्धव तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत स्नेह तग ते नन्ही मन अनुरागी। पुरयानी पथ रहत जल भीतर त रस देह न दागी। ज्यों जल मह तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी। प्रति नदी में पाँव न बोरै, दृष्टि न रूप प्रागी। सूरदास अबला हम भोरी, गुर चाटी ज्यों पागी। इस पद के रचयिता कौन है? कबीरदास, तुलसीदास, रैदास या सूरदास? सूरदास। गोपियों किसकी अन्यन भक्त थी? राधा, कृष्ण, उद्धव या सूरदास? कृष्ण। पुरयंती पथ का क्या अर्थ है? पीपल का पत्ता, केले का पत्ता, कमल का पत्ता या कदम का पत्ता? कमल का पत्ता। गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना किससे की? गुड़ खाई हुई चींटी से की है, दीपक और बाती से की है, कमल के पत्ते और तेल के मटके से की है, फूल और भौरे से की है। कमल के पत्ते और तेल के मटके से की है। बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष उस दिन देखा गया जिस दिन उनका बेटा मरा। इकलौता बेटा था, वह कुछ सुस्त और मदहोश सा था, किंतु इसी कारण बाल गोविंद भगत उसे और भी मानते। उनकी समझ में ऐसे आदमियों पर भी ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए या प्यार करनी चाहिए, क्योंकि यह निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार होते। बड़ी साध से उसकी शादी कराई थी। पुतोह बड़ी सुभाग और सुशील मिली थी। घर की पूरी प्रबंधिका बनाकर बनकर भगत को बहुत कुछ दुनियादारी से निवृत्त कर दिया था। बेटे के मरने पर बाल गोविंद भगत क्या कर रहे थे? रो रहे थे, गा रहे थे, हंस रहे थे या नाच रहे थे? गा रहे थे।
भगत जी का बेटा कैसा था? चालाक और कर्मठ, ईमानदार और शरारती, सुस्त और बदहोश। सुस्त और बदहोश। भगत जी की पुतोह कैसी थी? सुंदर और झगड़ने वाले, घर का ख्याल नहीं रखने वाले, घर का पूरा प्रबंध करने वाले, बड़ों का सम्मान करने वाले, घर का पूरा प्रबंध करने वाले। बोध का क्या अर्थ है? मोटा, ज्ञानी, सुंदर या मंदबुद्धि? मंदबुद्धि। मंदबुद्धि। निम्नलिखित प्रश्नों के लिए सही उत्तर का चयन करिए। सांप से डरकर भोलानाथ ने कहाँ शरण ली? विद्यालय, माता के आंचल, चबूतरा या पिता का गोद? माता का, माता के आंचल। जॉर्ज पंचम की नाक में किस पर व्यंग किया गया है? रानी एलिजाबेथ पर, सरकारी तंत्र पर, रानी के दर्जी पर या भारतीयों की मेहमान नवाजी पर? सरकारी तंत्र पर। आप सभी इसको बार बार रिवीजन करेंगे ये सेट को, क्योंकि इसी पैटर्न पे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा फाइनल एग्जाम में। अब आप लोग का एग्जाम में ज़्यादा टाइम नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें। Thank you.